नमस्कार मित्रों, Soul Journey-Satyuga में मैं PayalShah आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम एक एज-, एजुकेशनल सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं, उसके 4 पार्ट्स आ चुके हैं। हर एक विषय को हम डिटेल में समझ रहे हैं। अगर इन स्टेप्स को, इन, अ, पार्ट्स को आपने स्टेप बाय स्टेप समझ लिया, इन विषयों को अगर आपने स्टेप बाय स्टेप समझ लिया, तो हो सकता है आपकी लाइफ में ड्रास्टिक चेंज आए। यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन की जर्नी में कहाँ से शुरुआत करनी, क्यों ये जर्नी आपकी अटक जाती है, कहीं बीच में आप रुक जाते हैं या मन चाहे रिजल्ट तक, डेस्टिनेशन तक पहुँच नहीं पाते हैं। इन सारे विषयों को हम अच्छे से समझ रहे हैं। तो लास्ट, इससे पहले का जो टॉपिक हमने डिस्कस किया था वो था emotions. Your emotions creates your reality. आपके इमोशन ही आपके रियलिटी को क्रिएट करते हैं। इस विषय को और थोड़ा आगे एक्सटेंड करके हम समझते हैं कि कैसे हमारे इमोशंस हमारी रियलिटी को बनाते हैं। हम सभी जानते हैं कि हम अलग-अलग समय पे, अलग-अलग व्यक्तियों के साथ या अलग-अलग जगह पे अलग-अलग प्रकार के भावों को महसूस करते हैं। हम हर समय गुस्से से ऑपरेट नहीं होते हैं, हम हर समय प्रेम का भाव नहीं महसूस करते हैं, या हम हर समय घृणा या तिरस्कार नहीं झेलते हैं। भावनाएँ बदलती रहती हैं समय के साथ, व्यक्ति के साथ, परिस्थितियों के साथ आपकी भावनाएँ बदलती रहती हैं। इसी विषय को थोड़ा सा और डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले हम हमारे एक मित्र के प्रश्न को लेंगे और इनका ये प्रश्न है कि इतने साल इन्होंने आध्यात्मिक विकास के लिए साधना की, ध्यान, जप, तप सब कुछ किया और काफ़ी ऊपर के स्तर पे पहुंची, मतलब आध्यात्मिक विकास में उन्होंने काफ़ी कुछ अचीव किया, पर यह जर्नी उनकी कुछ समय चली। कुछ समय के बाद वापस उनके जीवन में, पर्सनल लाइफ में वो दुख, तकलीफें, ये परिस्थितियाँ वापस आ गई। आप सभी के साथ, बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा।
कि बहुत साधना या बहुत कुछ पाने की कोशिश में आपने बहुत कुछ किया होगा, अचीव भी किया होगा और वापस आप नीचे के स्तर पे आ चुके होंगे। ऐसा क्यों होता है? इस प्रश्न को थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। तो एक सुल्तान जो होता है, एक बादशाह जो है, वो अपने महल के अंदर या अपनी चार दीवारियों के अंदर, अपने किले के अंदर वो एक बादशाह होता है। लेकिन उसकी पहचान, असली पहचान तब हो पाती है जब वह रणभूमि में जाकर अपना शौर्य दिखाए, है ना। बादशाह या सुल्तान अपनी महल में या अपनी चार दीवारियों के अंदर वो एक बादशाह होता है, पर वही बादशाह या वही सुल्तान जब रणभूमि में जाकर अपना शौर्य दिखाए तभी वो असली मायने में बादशाह कहलाता है, वरना वो शासक हो जाता है, जिसे उसके सामने तो रिस्पेक्ट मिलती है पर उसके पीछे घृणा होती है। हमारे जीवन में अगर इसी विषय को हम समझेंगे तो जब आप बंद आंखों से उन कल्पना शक्ति को जागृत करते हैं और आध्यात्मिक आयामों को जब आप अचीव करना शुरू करते हैं तो आप अपनी रचाई इस बंद आंखों की दुनिया में अब सुल्तान होते हैं, आप अपने बादशाह होते हैं। आपको लगता है आपने बहुत सिद्धियां हासिल की, आप ध्यान की इस चरम सीमा तक पहुंची, बंद आंखों से आप उस गहरी शांति को या उस परम दिव्य आनंद को महसूस करते हैं, उस रोशनी को महसूस करते हैं, आपको शिव के दर्शन होते हैं या आपको अपने ईश्वर के दर्शन होते हैं और आपको लगता है कि आप इतने आध्यात्मिक हैं। बस कुछ नहीं दिखता, सिर्फ शांति है, प्रकाश है, आनंद है। पर क्या हो जाता है जब आप खुली आंखों से अपने आसपास अपने ही व्यक्तियों से जुड़ते हैं। बंद आंखों से आपका स्वरूप आपको अलग महसूस होता है, पर खुली आंखों से अपने रणभूमि में जब आप उतरते हैं तो वहाँ पे आप खुद को कमज़ोर पाते हैं। क्यों होता है ऐसा? इसका रीज़न है कि यहाँ पे आपने अपने जीवन के उन आयामों को कंप्लीट नहीं किया है, उसे सॉल्व नहीं किया है, कवर अप नहीं किया है। यहाँ से जो आपको अपनी सिद्धियाँ हासिल करनी है खुली आंखों से, एक एक बादशाह या एक सुल्तान का अगर बचपन देखेंगे तो सब बचपन से ही वो ट्रेनिंग मिल जाती है कि वो अपनी युद्ध कला में कौशल हो जाए, पाले, उसमें स्किल डेवलप कर ले, हासिल कर ले, है ना। बचपन से ही उसे वो सारी ट्रीटमेंट या वो सारी प्रैक्टिसेस दी जाती हैं ताकि जब उसे एक दिन वास्तविक युद्ध लड़ना हो तो उसके साथ पास सारे कौशल हों, सारी स्किल हो, उसमें वो पारंगत हो चुका हो, है ना।
तो जब उसका सामना असली रणभूमि में होता है, वास्तविक युद्ध में होता है, तब वो अपना कौशल दिखा सकता है, वो फाइट दे सकता है और वहाँ से विजयी होकर आता है और वह विजयी उसको और कॉन्फिडेंट बनाते हैं। वह सिद्धियाँ उसे और मल्टीप्लाइड होकर मिलने मिलनी शुरू हो जाती हैं। यानी कि एक युद्ध जीता अगर उस सुल्तान ने तो उसमें कॉन्फिडेंस आया, तो आगे चल के वो कई और सारे युद्ध भी जीतेगा। असली मायने में वह सुल्तान या बादशाह कहलाता है, है ना। तो इसी प्रकार से जब आपके जीवन में आप अपने वर्तमान जीवन को, परिवार को, परिवार के लोगों को या आसपास के लोगों को या अपने अप, अपने अनुभवों से जुड़ी सारी अच्छी या बुरी घटनाओं को पहले तो मास्टर नहीं करते हैं, उसके साथ जो आपका कौशल दिखाना है, जो युद्ध करना है, वो हासिल नहीं करते हैं। और ये करने की वजह आंख बंद करके सिर्फ आप उन आयामों में जाते हैं जहाँ पे आपको ऊपरी तौर पे सिद्धियाँ हासिल होती है, महसूस करते हैं, आप कल्पना करते हैं या उस भ्रम में जीना शुरू करते हैं कि मुझे ईश्वर के दर्शन हो रहे हैं, मुझे वो आनंद प्राप्त हो रहा है, मुझे वो प्रकाश दिख रहा है, मुझे ये हो रहा है, मुझे वो हो रहा है। पर जब वो आंखें खुल जाती हैं तो खुली आंखों से अब आप वास्तविक जीवन में वापस स्ट्रगल करते हैं। स्ट्रगल कैसी होती है? आपके व्यापार में या आपके नौकरी में स्ट्रगल, आपके रिश्तों में स्ट्रगल, आपके जीवन में अपने गुस्से को लेकर आप स्ट्रगल करते हैं। यानी कि वो आनंद और वो शांति आप अपने वर्तमान जीवन में, वास्तविक जीवन में अनुभव नहीं कर पाते हैं। मान लेते हैं कुछ समय उस भ्रम की दशा आपके वर्तमान जीवन में खुली आंखों से भी आप महसूस करते हैं, पर फिर भी समय जाती जो बेस है, जो बेस है वो तो ऊपर आता ही है। जैसे कि एक बेस को पक्का किए बिना अगर एक इमारत बनाई गई तो उस इमारत की जो नींव है वो कच्ची है। अब एक हल्का सा अगर अर्थक्वेक भी आया या कोई बाढ़ आई तो वो इमारत ढह जाती है क्योंकि उसकी नींव कच्ची है। तो इसी प्रकार से आपके जीवन की जो इमारत, आध्यात्मिक इमारत जो आप बनाते हैं, वो आध्यात्मिक इमारत उसकी नींव कच्ची होती है। पर उस नींव को पक्की कैसे किया जाता है, इस विषय पे काम करना ज़रूरी है। बंद आंखों से तो आप कितने भी आयामों को सर्व कर सकते हो या उसे रिसीव कर सकते हो, पहुंच सकते हो आप उन आयामों में, है ना। पर खुली आंखों से आप उन्हीं आयामों में जीना आपके लिए संभव नहीं होता है। शांति का अनुभव अगर मैं बंद आंखों से करूं तो हो सकता है कुछ ही दिनों में मैं उस पीस को, उस जॉय को फील करना शुरू कर दूं, पर वही पीस, वही जॉय, वही प्रकाश मुझे खुली आंखों से अपने लोगों के बीच में ही महसूस करना है तो यह संभव नहीं होता है। इसका कारण आपकी इमोशनल फ्रिक्वेंसीज होती हैं। तो हमारे इस मित्र का जवाब अगर हम देना चाहें तो क्या दे सकते हैं कि सबसे पहले अगर आपको आध्यात्मिक उन ऊंचे आयामों को प्राप्त करना है तो सबसे पहले आपको खुली आंखों से उन आयामों को प्राप्त करना होगा। खुली आंखों से उन आयामों को प्राप्त करने के लिए आपके पास कौन सी स्किल होनी ज़रूरी है? तो कि आपके इमोशंस, इमोशंस के ऊपर का कंट्रोल आपके लिए ज़रूरी होगा। तो देखने जाए तो इमोशंस तो सारे वैलिड हैं, गुस्सा भी वैलिड है, दुख भी वैलिड है, घृणा भी वैलिड है और प्यार भी वैलिड है। हर एक इमोशंस यहाँ पे एक्सेप्टेड है, सारे इमोशंस वैलिड हैं, क्योंकि यूनिवर्स इटसेल्फ ड्यूअलिटी में क्रिएट हुआ है। दोनों प्रकार के अनुभव हैं, अच्छे भी और बुरे भी। तो अगर सिर्फ हम एक ही अनुभव को रिसीव करेंगे तो दूसरे अनुभव को निग्लेक्ट करेंगे, उसे रेजिस्ट करेंगे। पर इसकी जगह इन दोनों ड्यूअलिटी को, इन दोनों प्रकार के अनुभव को अगर आपने as a third perspective, as a observer उसे अनुभव करना शुरू कर दिया, उसे देखना शुरू कर दिया, अवेयरनेस क्रिएट करनी शुरू कर दी, तो हो सकता है कि आप खुली आंखों से भी डिटैच होकर उन दोनों अनुभवों को, दोनों प्रकार की ड्यूअलिटीज़ को आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर पाएंगे, देख पाएंगे, डिटैच होकर उसे सफरिंग लिए बिना आप उसे समझ पाएंगे। शांति, प्रेम या उस परम आनंद का अनुभव खुली आंखों से भी आप कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे भेद सिर्फ इतना है कि जहाँ पे आप मैं भुगत रहा हूँ इस अनुभव में जाते हैं, सफरिंग वहीं पर है, पर मैं उस सफरिंग को देख रहा हूँ, यहाँ पे आप सेपरेट होना शुरू कर देते हैं। सिर्फ इसकी प्रैक्टिस आपको खुली आंखों से करनी है। सिर्फ खुली आंखों से आपको हर एक व्यक्तियों के साथ के रिश्तों को देखना है। जब उन व्यक्तियों के साथ के रिश्तों में आप प्रेम और आनंद का अनुभव नहीं कर सकते हैं, उस परम तत्व को कैसे पाएंगे? उस ईश्वर के दर्शन करके आप क्या करेंगे? उन भ्रम में जी कर आप क्या करेंगे? अगर आप भ्रमित अवस्था में ही जीना चाहते हैं तो ये आपकी चॉइस हो सकती है, पर अगर आप जागना चाहते हैं तो सबसे पहले देखना होगा, क्या उसी ईश्वर के दर्शन, ईश्वर की बनाई हुई हर एक रचना में मैं कर पा रहा हूँ?
उसी ईश्वर के दर्शन ईश्वर की बनाई हुई हर एक रचना में मैं कर पा रहा हूँ। तो इमोशनल फ्रीक्वेंसी को डिटेल में समझने के लिए देखिएगा, जब आप मैं से ऑपरेट होते हैं तो सबसे पहला जो डाउन फ्रीक्वेंसी है वो शेम है, जो हमने लास्ट वीडियो में समझा। शेम, गिल्ट, एपैथी, उसके ऊपर धीरे धीरे आपकी फ्रीक्वेंसी आपको प्राइड की तरफ ले जाती है। प्राइड से ऊपर आप डिज़ायर करते हैं, डिज़ायर से ऊपर करेज होती है, सॉरी शेम, गिल्ट, अपैथी, उसके ऊपर आप देखेंगे डिज़ायर है या फिर एंगर है, ग्रीफ है, ये सारे इमोशंस आपके लोअर रेल्म के हो गए। और उसके ऊपर जब आप करेज, विलिंगनेस, न्यूट्रलिटी से ऑपरेट होना शुरू करते हैं तो यहाँ पे कंपैशन क्रिएट होना शुरू हो जाता है। मित्रों, इसी प्रश्न का जवाब अगर एक शब्द में मैं देना चाहूँ कि क्यों आप उन आध्यात्मिक आयामों को सर करते हैं, उसे अचीव करते हैं और वापस उस लोअर रेल्म में चले जाते हैं, लोअर इमोशंस में चले जाते हैं, आपके जीवन में वो जो प्रोग्रेस है वो कायम नहीं रहता है, तो यहाँ पे क्या मिसिंग है, कुछ कमी है, कुछ गलती हो रही है। और इसे एक शब्द में अगर मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पे आपकी जो कमी है वो है कंपैशन। हर एक अनुभव के प्रति कंपैशन। मुझे अगर किसी व्यक्ति ने मेरे साथ कुछ गलत किया है तो कंपैशन चाहिए वहाँ पे, क्योंकि वो गलत नहीं है, वो एक ड्यूअलिटी है। उसी व्यक्ति के अंदर कुछ अच्छे भाव भी हैं, कुछ अच्छे गुण भी हैं, उसी व्यक्ति के अंदर कुछ बुरे गुण भी हैं। जो गुण आपको बुरे लग रहे हैं वो आप ही के अंदर की वो नेगेटिव साइड है जो वो व्यक्ति आपको दिखा रहा है। ब्रह्मांड अगर आपके सामने एक्सप्रेस करना चाहे, बताना चाहे, आपको अपना ही प्रतिबिंब दिखाना चाहे तो कैसे दिखाएगा? आपके अंदर वो कमियां हैं वो कैसे दिखा पाएगा? आप कैसे देख पाओगे कि मेरे अंदर क्या-क्या कमजोरी है? तो सामने कोई व्यक्ति ऐसा व्यवहार करेगा जिससे आपको अचानक से गुस्सा आएगा। गुस्सा वो नहीं दिला रहा है, गुस्सा आपके अंदर बैठा हुआ है। किसी के व्यवहार से आपके अंदर बैठा हुआ, बड़ी शांति से बैठा हुआ वह एंगर सरफेस हो जाता है, ऊपर उठता है। और जब वो ऊपर आता है तो आपको ये इंडिकेशन मिलता है कि ये गुस्सा अब बाहर आया है, इसको निकाल सकते हो तो निकालो, ना कि उस गुस्से में रहो, ना कि उस गुस्से को अपना व्यक्तित्व या अपना अस्तित्व समझो। जब वो ऊपर आया है तो उसे पकड़ के निकाल सकते हैं आप, उसे देख सकते हैं, उसे ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसे निकाल सकते हो आप।
जब तक वो नीचे छुप पर छुप कर बैठा हुआ है, उसे नहीं निकाल पाओगे। पर किसी ने कोई व्यवहार किया और उससे वो अंदर से बाहर आया तो उसी समय पे आप उसे निकाल सकते हो। ब्रह्मांड आपको ये एक्सप्लेन करना चाहता है, ये एक्सप्रेस करना चाहता है कि कुछ कमियाँ आप में बैठी हैं, अंदर छप छुप कर आपके सबकॉन्शियस के डीपर लेवल में वो छुप कर बैठी हैं। कोई व्यक्ति ऐसे ही आपके सामने आपको आईना दिखाएगा और आपके अंदर की उन कमियों को ऊपर निकालेगा। जब ऊपर आती है, सरफेस होती है, तो उसे आप निकाल सकते हो। पर हम यहाँ पे इस स्टेप को भूल जाते हैं, उसे हम समझ ही नहीं पाते हैं कि हमें गुस्सा आ गया, हमें दुख हो गया, हमें रोना आया, हमें घृणा हुई, हमने नफरत की, हमें ये हुआ, हमें वो हुआ। इसके बाद इन्हीं अनुभवों के लिए हम गिल्टी फील करना शुरू करते हैं या हम शेम फील करते हैं। देख रहे हैं किसी किस प्रकार आपके इमोशंस को ट्रिगर मिलते हैं लोगों के व्यवहार से। वो वो लोगों का, दूसरों का जो व्यवहार है वो आपके अंदर के इन इमोशंस को ऊपर लाने के लिए है, आपके हाईएस्ट बेस्ट के लिए है। पर यहाँ से आप अपना हित नहीं करते हैं, आप नहीं चाहते हैं कि अपना हित हो, आप उतने अवेयर नहीं हैं, तो यहाँ पे इन इमोशंस के साथ ही आप जीना शुरू कर देते हैं, ऐसे व्यवहार के साथ ही आप जीना शुरू करते हैं। और जो जो सिद्धियाँ आपने हासिल की हैं या जहाँ तक आपने ईश्वर को पाया है या जो चीज़ें आपने अपने जीवन में अचीव की हैं, वापस आप उन फ्रिक्वेंसीज में चले जाते हैं। तो मित्रों, हर समय ये फ्रीक्वेंसी अप एंड डाउन होती रहती है। जब आप प्रेम के भाव में हैं तो ये आपकी इमोशनल वाइब्रेशंस आपके हाई है, आप प्रेम के वाइब्रेशंस को स्प्रेड कर रहे हैं। पर उसी समय आपको गुस्सा आता है तो आपके वाइब्रेशंस ऊपर से नीचे की तरफ आ जाते हैं, तो आप एंगर एंगर को रिएक्ट करते हैं। वापस आपने किसी के साथ प्रेम का अनुभव कर लिया, शांति का अनुभव कर लिया, तो वो वाइ, वो वाइब्रेशन आपके और हाई जाते हैं। और कहीं पे आपने फिर अपने किसी रूप में किसी प्रकार से गिल्ट को अनुभव कर लिया तो आपके वाइब्रेशन वापस लोअर चले जाते हैं। तो हमारे वाइब्रेशंस अप एंड डाउन होते रहते हैं। इस फ्रीक्वेंसी को हम ऐसे ही देख सकते हैं। हम पूरे समय गुस्से से व्यक्त नहीं करते हैं, कभी कभार हम गुस्सा व्यक्त करते हैं। हम पूरे समय प्रेम के भाव में नहीं रहते हैं, हम कभी कभार प्रेम को महसूस करते हैं। तो आपकी फ्रीक्वेंसी का चार्ट ऐसे अप एंड डाउन होता रहेगा। और इसको स्टेबल करना हो तो क्या करना होगा? मैक्सिमम टाइम आप दूसरे का भला सोच सकते हैं। मैक्सिमम टाइम आप किसी के लिए पीस अनुभव कर सकते हैं, किसी के लिए प्यार अनुभव कर सकते हैं। जब आप आंखें बंद करें तो कल्पना शक्ति में आप प्रेम को बहाना शुरू करें और वही प्रेम खुली आंखों से उस व्यक्ति के प्रति महसूस करना शुरू करें।
तो जब आप ऊपर के हाई वाइब्रेशन में जाते हैं, जहाँ पे प्रेम है, जहाँ पे एक्सेप्टेंस है और उसके ऊपर जहाँ पे जॉय है, वहाँ पे एक कंपैशन आ जाता है। और ये कंपैशन हर परिस्थिति में, हर ड्यूअलिटी में आपको कंपैशनेट रखेगा। यानी कि अब आप गर्म अनुभव के लिए भी ओके हैं, ठंडे अनुभव के लिए भी ओके हैं, सही के लिए भी ओके हैं, गलत के लिए भी ओके हैं, because you are not reacting anything to anything, you are not reacting to anything. किसी चीज़ को आप अब रिएक्ट नहीं कर रहे हो, आप ऑब्जर्व कर रहे हो, आप देख रहे हो कि क्या आ रहा है आपके सामने। तो जब आप कंपैशनेट एनर्जी में चले जाएंगे, उस फीलिंग में चले जाएंगे जहाँ पे आप कंपैशन फील कर रहे हैं, वहाँ पे आप ऑब्जर्वर बनेंगे और वही ऑब्जर्वेशन आपको डिटैच रखेगा उन अनुभवों से, उस गुस्से से, उस तिरस्कार से, इस घृणा से। कोई व्यक्ति अब गुस्से से व्यक्त कर रहा है तो उसका व्यक्तित्व है टेम्पररीली वो एंगर सरफेस कर रहा है, ना कि वही गुस्सा है, वही व्यक्ति गुस्से वाला है। नो, उसके अंदर गुस्सा बैठा है, पर्टिकुलर सिचुएशन में वो ट्रिगर होके बाहर आ रहा है। अब वो आपको गुस्सा नहीं कर रहा है। You, you can observe that कि वो व्यक्ति अब आपको गुस्सा नहीं कर रहा है, आपके साथ दुर्व्यवहार नहीं कर रहा है, उसके अंदर जो बैठा हुआ है वो अब ऊपर आ रहा है, उसे कोई ट्रिगर मिल रहा है। और जब वो ऊपर आएगा, आप यहाँ पे कंपैशनेट रहेंगे, कंपैशन की एनर्जी में रहेंगे, आप रिएक्टिव मोड में नहीं होंगे, जजमेंट के मोड में नहीं होंगे या रेजिस्टेंस के मोड में नहीं होंगे, तो उस व्यक्ति को आप प्रेम से देखते रहेंगे। यहाँ पे रहेगा सिर्फ प्रेम, एक्सेप्टेंस, जहाँ हम इसे कह सकते हैं करुणा, मैत्री। और इन करुणा और मैत्री के गुणों के साथ ही आप उच्चतम स्थिति को पा सकते हैं। अब ये विकास आपका परमानेंट होगा, अब ये विकास डेवलपमेंट आपका परमानेंट होगा, तो आप हायर डायमेंशन में परमानेंटली शिफ्ट होंगे, उस वननेस में परमानेंटली शिफ्ट होंगे, फिर वहाँ से डाउनफॉल नहीं आएगा। वो सांप सीढ़ी वाली जो गेम आती है, हम सभी ने खेली होगी। हम कितनी मेहनत से कुछ सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ते हैं और एक सांप आता है जो निकल जाता है, तो शायद वो सांप कौन है पहचानी? हमारे जीवन के जो हमारे नेगेटिव इमोशंस हैं वही सांप है। कितनी मेहनत करके हम कहीं पहुंचते हैं और वो सांप हमें निकल जाते हैं, वापस रख देते हैं लोअर डायमेंशंस में।
तो इस डायमेंशंस को परमानेंटली अचीव करने के लिए सिर्फ हमें इमोशंस को ऑब्जर्वर के फॉर्म में देखना होगा, चाहे वो हमारे अंदर के हों चाहे वो सामने वाले के हों। तो यहाँ पे एक वर्ड आपको नया डिस्टिंक्शन के रूप में मिल रहा है। यह डिस्टिंक्शन है कंपैशन, जहाँ पे आप कंपैशनेट होंगे हर अनुभव के प्रति, हर व्यक्ति के प्रति, हर परिस्थिति के प्रति और हर इमोशंस के प्रति। जहाँ पे आप ड्यूअलिटी को अब आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, आप उसमें जी नहीं रहे हो, सफ़र नहीं कर रहे हो, बट ऑब्जर्व कर रहे हो। दोनों प्रकार के क्रिएशन जो यूनिवर्स ने क्रिएट किए हैं उसे विथ रिस्पेक्ट आप देख रहे हो। हर प्रकार के लोगों को, भीख मांगते लोगों को जब हम देखते हैं तो हमें दिखता है कि यूनिवर्स खुद को ही कैसे भिखारी बनाकर उसका अनुभव ले रहा है, पॉवर्टी क्या होती है उसका एक्सपीरियंस कर रहा है। वाओ वंडरफुल, क्या आया यहाँ पे। और कोई प्रोस्टिट्यूट है तो हम देख सकते हैं कि यूनिवर्स कैसे खुद को एक प्रोस्टिट्यूट के रूप में इस प्रोस्टिट्यूशन का एक्सपीरियंस कर रहा है। How wonderful, it's okay. तो ये एक कंपैशन वाली एनर्जी हो गई कि यूनिवर्स अलग-अलग रूप में अलग-अलग प्रकार से अनुभव लेता जा रहा है। इसमें क्या गलत और क्या सही है, क्योंकि यह पृथ्वी या धरती बैलेंस में चलती है। यहाँ पे हर प्रकार के क्रिएशन है, हर प्रकार के एक्सपीरियंसेस हैं, और ये विविड एक्सपीरियंस ना हो तो आपका प्रोग्रेस भी ना हो। हमारी सोल का प्रोग्रेस तब होता है जब यहाँ पे दोनों प्रकार के एक्सपीरियंसेस होते हैं। अच्छे या बुरे अनुभव नहीं होते, अनुभव सिर्फ अनुभव होते हैं और अनुभवों के प्रकार होते हैं। तो इसी प्रकार से और कैरेक्टर्स को देखेंगे कि यूनिवर्स किस प्रकार से किस बूढ़े के व्यक्ति, व्यक्ति के रूप में, रोगिष्ट व्यक्ति के रूप में इस, इस डिसीज का, रोग का अनुभव कर रहा है। Why universe has chosen this role? तो आप इस प्रकार से जब देखना शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप ही ब्रह्मांड की हर एक क्रिएशन में, हर एक सृष्टि के सर्जन में आप ही अनुभव ले रहे हैं, आप ही धड़क रहे हैं, आप ही उन अच्छे या बुरे, गर्म या ठंडे, अच्छे या बुरे कुछ नहीं होता है, पर फिर भी शब्दों को यूज़ करते हैं कि हर प्रकार के अनुभवों को आप ही यहाँ पे एक्सपीरियंस करते जा रहे हैं। तो क्या आप और मैं भिन्न हैं? नहीं ना। तो इसी प्रकार से अगर देखते हैं कि कई लोगों को हमने देखा है कि जहाँ पे कोई अच्छे कार्य की शुरुआत कोई करता है और दूसरा उसमें विघ्न डालने की कोशिश करता है।
दूसरा उसमें विघ्न डालने की कोशिश करता है, उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है। तो इस इस परिस्थिति में हम क्या समझ सकते हैं? मेजर लोगों के प्रश्न यही होंगे कि हम जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, पर हमारे आसपास के लोग हमें वो करने नहीं देते हैं, या फिर हमारी टांगे खींचने में लगे होते हैं, या फिर हमारी अच्छाई को डिस्ट्रॉय करने में लगे होते हैं। तो यहाँ से ऑब्जर्व करना शुरू करिए कि उनके अंदर के क्या फियर्स हैं जो आपके किसी पॉजिटिव वर्क को या आपके किसी किसी अच्छे कार्यों को देखकर ट्रिगर हो जा रहे हैं। उनके अंदर की इनसिक्योरिटी या फियर सरफेस हो रही है। अगर आप उसके साथ कंपैशनेट रहेंगे तो उसे भी ट्रांसफॉर्म कर पाएंगे। लोग आपके साथ जुड़कर खुद ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे, ना कि आप उनके इन्फ्लुएंस में आकर अपनी ट्रांसफॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय करें। मेरे इस वीडियो के एक एक शब्द को, एक एक वाक्य को अगर आपने अच्छे से सुना, अच्छे से समझा, तो समझिए ये चीज़ बहुत अच्छे से आपको सीधा सेवेंथ डायमेंशन की तरफ ले जाएगी। Today I am talking about seventh dimension, और ये सेवेंथ डायमेंशन को एक्सपीरियंस करना अपने आप में एक, एक कहते हैं इसको अलाइनमेंट, यानी कि अब आप भिन्न नहीं हो, आप किसी से अलग नहीं हो, उस विकृत व्यक्ति से भी अलग नहीं हो। यूनिवर्स उस विकृत व्यक्ति के रूप में, विकृति के रूप में खुद को अनुभव कर रहा है। यूनिवर्स ने ही चूज किया है वो रोल, तो वो इस प्रकार से कर रहा है। यूनिवर्स ही नेगेटिव एंटिटी के रूप में खुद को एक्सपीरियंस कर रहा है। और जब आप अपने अंदर एक पूरे ब्रह्मांड के रूप में स्थापित हो जाते हैं तो बाकी के यूनिवर्स आपके साथ अलाइन होने शुरू हो जाते हैं। उनके कार्य आप कंपैशन की एनर्जी के साथ देखते रहेंगे पर सफ़र नहीं होंगी। आपके सामने अब, आपके पास, आपके अंदर अब करुणा है, प्रेम है और आनंद है, तो यहाँ पे स्वीकार अपने आप आता जाएगा। तो देखिए अपने जीवन में अपनी सास को देखें, यूनिवर्स उनके माध्यम से कैसे व्यक्त हो रहा है, उनके क्या इनसिक्योरिटीज़ हैं या उनके क्या फियर्स हैं जो आपके सामने ऊपर उठ रहे हैं, ट्रिगर हो जा रहे हैं। और उसी ट्रिगर्स के साथ, उनके उन्हीं फीलिंग्स के साथ अगर आप कंपैशनेट फील करते हैं तो धीरे-धीरे वो आपकी एनर्जी के साथ अलाइंड होना शुरू हो जाते हैं। कितने व्यक्तियों को हस्बैंड वाइफ से प्रॉब्लम होती होगी, वाइफ को हस्बैंड से या हस्बैंड को वाइफ से। तो देखना शुरू करें, शुरू करें, दो यूनिवर्स तो अलग-अलग फॉर्म में एक दूसरे को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, खुद को भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं और एक दूसरे को भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं।
तो एक व्यक्ति के अंदर दूसरे व्यक्ति को देखकर क्या ट्रिगर हो रहा है, क्या सरफेस हो रहा है, उसके अंदर बैठे हुए कौन से नेगेटिव इमोशंस ट्रिगर हो जा रहे हैं कि उसका स्वरूप ऐसा हो जा रहा है, और दूसरा व्यक्ति यहाँ से उसके प्रति कंपैशन फील करना शुरू करे सफरिंग की जगह, तो इन रिश्तों को भी बड़े आसानी से सुलझाया जा सकता है। तो होप ये इंफॉर्मेशन आपको सपोर्टिव रहे, आपको अच्छा गाइडेंस दे पाएँ। और इन्हीं सीरीज़ के माध्यम से अगर आपने एक एक सीरीज़ को, एक एक वीडियो को उसी समय पे पूरे तरीके से एब्जॉर्ब कर लिया, तो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म होने से या परमानेंटली राइज अप होने से कोई नहीं रोक सकता है। ये मेरी गारंटी है। और इसी प्रकार से हम कंटिन्यूसली स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जा रहे हैं। आपके अंदर कितनी भूख पैदा होती है वो डिसाइड करेगा आप कितना ग्रोथ करते हैं। धन्यवाद, मेरे साथ बने रहें।